साथियों को नमस्कार। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा पाँच विषय पर्यावरण अध्ययन EVS चैप्टर संख्या बारह खत्म हो जाए तो, जो कि एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक हैं, उसमें जो अभ्यास प्रश्न दिए गए हैं उनका सॉल्यूशन आज के इस वीडियो में हम करेंगे। चलिए ज़्यादा समय को व्यर्थ न करते हुए शुरू करते हैं। पहला है चित्र देखकर लिखो। प्रश्न है पहला, कौन कौन सी गाड़ियां दिखाई दे रही हैं? तो आंसर, मुझे इस चित्र में bus, car, auto, rickshaw, scooter और मोटरसाइकिल दिखाई दे रही हैं। अगला प्रश्न है, ये किस किस चीज़ से चलती होगी? तो आंसर लिखेंगे, ये पेट्रोल और डीजल से चलती होंगी। प्रश्न है, चित्र में दिए गए जिस जिस वाहन में से धुआं नहीं निकलता उस पर लाल निशान लगाइए। तो यहाँ पर हमने इस प्रकार लाल निशान लगाया है। अगला है प्रश्न, बताओ। प्रश्न एक है, क्या तुम साइकिल चलाते हो? यदि हाँ तो उससे कहाँ कहाँ जाते हो? तो आंसर लिखेंगे, हाँ मैं साइकिल चलाता हूँ। साइकिल से मैं स्कूल, बाजार, पार्क और खेलने जाता हूँ। अगला प्रश्न है, तुम स्कूल किस तरह आते हो? तो आंसर लिखेंगे, मैं स्कूल साइकिल से जाता हूँ। तुम्हारे परिवार के लोग घर से बाहर काम पर कैसे कैसे जाते हैं? आंसर लिखेंगे, मेरे पिताजी अपनी कार से, मेरी माँ ऑटो रिक्शा से या बस से तथा मेरे चाचा जी मोटरसाइकिल से बाहर जाते हैं। अगला प्रश्न है, क्या गाड़ियों से निकलने वाले धुएं से हमें कुछ परेशानी हो सकती है और हो सकती है तो किस तरह की? तो आंसर लिखेंगे, वाहनों से निकलने वाले धुएं से मतली, खांसी, फेफड़ों के रोग, सिर दर्द और त्वचा की एलर्जी हो सकती है। अगला है, पता करो भारत में तेल के भंडार किस किस राज्य में हैं? आंसर लिखेंगे, भारत में असम, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश में तेल के भंडार हैं। अगला प्रश्न है, जमीन के बहुत अंदर से तेल के अलावा और क्या-क्या मिलता है? आंसर लिखेंगे, जमीन के अंदर से तेल के अलावा कई तरह के खनिज जैसे कोयला, लोहा, तांबा, सोना, बॉक्साइट आदि मिलते हैं। अगला है, लिखो गाड़ी चलाने के लिए किस किस चीज़ का इस्तेमाल हो सकता है? आंसर लिखेंगे, गाड़ी चलाने के लिए petrol, diesel, CNG, LPG, battery और सौर ऊर्जा का इस्तेमाल हो सकता है। अगला प्रश्न है, अगर इसी तरह सड़कों पर वाहनों की संख्या बढ़ती रही तो क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं? जैसे सड़कों पर ट्रैफिक बढ़ जाएगा। बड़ों से बात करके अपने विचार लिखिए। तो आंसर लिखेंगे, अगर वाहनों की समस्या संख्या इसी तरह सड़कों पर बढ़ती रही तो प्रदूषण, सड़कों पर होने वाली दुर्घटनाएं बढ़ जाएगी। अगला प्रश्न है, मंजू ने कहा सब बस में क्यों नहीं जाते, सभी लोग बस में सफ़र क्यों नहीं करते? आंसर लिखेंगे, बसों में बहुत भीड़ होती है इसलिए लोग उससे बचना चाहते हैं। अगला प्रश्न है, सड़कों पर वाहनों की बढ़ती संख्या से आई परेशानियों को कम करने के लिए कुछ तरीके सुझाइए। आंसर लिखेंगे, लोगों को सार्वजनिक परिवहन जैसे बस, ट्रेन आदि को प्राथमिकता देनी चाहिए। अगला है, पता कीजिए प्रयोग कितना तेल लगे। तो इसमें हमें लिखना है, जैसे स्कूटर, कार और ट्रैक्टर, इसमें एक बार में कितना पेट्रोल और डीजल भरा जाता है? तो 10 लीटर, 30 लीटर, 40 लीटर। और कितनी दूरी तय की जा सकती है? तो 50 किलोमीटर, 12 किलोमीटर और 8 किलोमीटर। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान सालों में पेट्रोल की कीमत रिक्त स्थान रुपए बढ़ी और डीजल की कीमत रिक्त स्थान रुपए बढ़ी। तो आंसर लिखेंगे, पाँच सालों में पेट्रोल की कीमत उन्नीस रुपये बढ़ी और डीजल की पंद्रह रुपये बढ़ी। इस प्रकार हमें लिखना है। अगला प्रश्न है, सन 2007 में डीजल और पेट्रोल की कीमत में क्या अंतर था? तो आंसर लिखेंगे, सन 2007 में डीजल और पेट्रोल की कीमत में चौदह रुपये का अंतर था। अगला है, पता करो। प्रश्न है, तुम्हारे इलाके में आजकल पेट्रोल और डीजल की कीमत क्या है? तो आंसर लिखेंगे, जैसे मेरे इलाके में पेट्रोल की कीमत एक सौ दस रुपये प्रति लीटर और डीजल की पिचहत्तर रुपये प्रति लीटर है। अगला है, पेट्रोल और डीजल की कीमत क्यों बढ़ रही है? आंसर लिखेंगे, पेट्रोल और डीजल का उत्पादन कम है तथा खपत बहुत ज़्यादा है, इसलिए इनकी कीमतें लगातार बढ़ रही हैं। अगला प्रश्न है, तुम्हारे घर में एक महीने में कितना पेट्रोल और डीजल खर्च होता है और किस किस काम में खर्च होता है? आंसर लिखेंगे, यह इस बात पर निर्भर करता है कि हम कितनी दूरी तय करते हैं। मेरे घर में एक महीने में 50 लीटर पेट्रोल और 10 लीटर डीजल खर्च होता है। अगला एक पोस्टर नीचे दिया गया है, पोस्टर को देखकर लिखो। प्रश्न है, तेल का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है? आंसर लिखेंगे, तेल का इस्तेमाल ड्राई क्लीनिंग, गाड़ियों तथा हवाई जहाज के ईंधन, पेंट तथा प्लास्टिक में, घरों में खाना बनाने आदि के लिए होता है। अगला है, डीजल कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है? पता करो। तो डीजल का इस्तेमाल बस, ट्रक, ट्रैक्टर, जनरेटर आदि में किया जाता है। अगला प्रश्न है, दिव्या ने बस में ही एक कविता लिखकर सबको सुनाई, पढ़ो और चर्चा कीजिए। आंसर लिखेंगे, डीजल तथा पेट्रोल इस कविता में कहा गया है, पेट्रोल एवं अन्य ईंधन के भंडार सीमित हैं, इसलिए इसके खर्चे कम करो, नहीं तो इसके बिना काम नहीं चलेगा, इसके लिए युद्ध तक हो सकता है। सोचो और चर्चा करो। प्रश्न है, तुम्हारे गांव या शहर में एक हफ्ता पेट्रोल या डीजल नहीं मिले तो क्या होगा? आंसर लिखेंगे, यदि एक सप्ताह तक पेट्रोल और डीजल नहीं मिलेगा तो सभी के लिए सफ़र करना और उद्योगों के काम करना मुश्किल हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तेल बचाने के तरीके सुझाइए। तो आंसर लिखेंगे, लोक वाहनों का अधिक से अधिक उपयोग करें, निजी वाहनों का कम से कम उपयोग करें, लाल बत्ती तथा रेलवे क्रॉसिंग पर पड़े गाड़ियों का इंजन बंद कर देना चाहिए, सौर ऊर्जा का अधिक से अधिक उपयोग करें, दाल चावल आदि को पकाने के लिए भिगो देना चाहिए। अगला प्रश्न है, क्या तुमने कभी सूखी लकड़ियां इकट्ठा की हैं या उपले बनाए हैं? आंसर लिखेंगे, हाँ, मैंने सर्दी के दौरान अलाव जलाने के लिए सूखी लकड़ियां एकत्र की हैं, मैंने उपले नहीं बनाए हैं।
अगला प्रश्न है, उपले कैसे बनते हैं? आंसर लिखेंगे, उपले बनाने के लिए गाय या भैंस के गोबर में भूसा मिलाकर उसे गोल या लंबे आकार देकर धूप में कई दिनों तक सुखाया जाता है। सूख जाने पर ये उपले कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, क्या तुम किसी को जानते हो जो चूल्हे जलाने के लिए गिरी हुई सूखी टहनी या पत्ते इकट्ठे करते हैं? हाँ, मैंने कई लोगों को चूल्हे जलाने के लिए गीली हुई सूखी टहनी या पत्ते इकट्ठे करते हुए देखा है। अगला प्रश्न है, तुम्हारे घर में और आसपास खाना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? आंसर लिखेंगे, मेरे घर में खाना बनाने की जिम्मेदारी मेरी माँ की है। आसपास के घरों में भी प्रायः खाना बनाने की जिम्मेदारी औरतों की ही होती है। अगला प्रश्न है, अगर वे लकड़ी या उपलों का खाना बन पकाते हैं तो धुएं से किस तरह की परेशानी होती है? आंसर लिखेंगे, हाँ, लकड़ी या उपलों पर खाना पकाने में काफ़ी धुआं निकलता है। इससे खांसी, सर दर्द तथा फेफड़े की कई बीमारियां हो सकती हैं। अगला प्रश्न है, क्या दुर्गा लकड़ी की जगह किसी और चीज़ का इस्तेमाल कर सकती हैं और क्यों नहीं? हाँ, दुर्गा लकड़ी की जगह गाय के गोबर का प्रयोग कर सकती हैं, लेकिन वह गैस का इस्तेमाल नहीं कर सकती क्योंकि वह गरीब हैं। 20 साल में बदलाव। देश में सन 1976 में 100 में से कितने घरों में उपले और लकड़ी का इस्तेमाल होता था? आंसर लिखेंगे चौरासी घर। अगला है, 1976 में सबसे कम उपयोग किया जाने वाला ईंधन कौन सा था? आंसर लिखेंगे बिजली। अगला प्रश्न है, 1976 में एलपीजी और केरोसिन का इस्तेमाल रिक्त स्थान घरों में था, जो उन्नीस सौ छियानवे में बढ़कर रिक्त स्थान हो गया। इसका रिक्त स्थानों में भरेंगे हम। उन्नीस सौ छिहत्तर में एलपीजी और केरोसिन का इस्तेमाल 10 घरों में था, जो उन्नीस सौ छियानवे में बढ़कर 18 हो गया, यानी 20 सालों में इसका इस्तेमाल 80 परसेंट बढ़ा। उन्नीस सौ छियानवे में 100 घरों में कितने घरों में बिजली का इस्तेमाल हो रहा था? आंसर लिखेंगे एवरेज 5 घरों में। उन्नीस सौ छियानवे में किसका इस्तेमाल सबसे कम था? तो आंसर लिखेंगे कोयले का इस्तेमाल सबसे कम था। उन्नीस सौ छिहत्तर में यह कितने प्रतिशत घरों में इस्तेमाल हो रहा था? तो 5 प्रतिशत घरों में इस्तेमाल हो रहा था। प्रश्न है, जब वे बच्चे थे तब उनके परिवार में खाना पकाने के लिए किन चीज़ों का इस्तेमाल होता था? कोयला, लकड़ी और केरोसिन का इस्तेमाल होता था। अगला प्रश्न है, पिछले 10 सालों में तुम्हारे इलाके में खाना पकाने के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल बढ़ा है और किस चीज़ का घटा है? पिछले आंसर लिखेंगे, पिछले 10 सालों में मेरे इलाके में खाना पकाने के लिए एलपीजी का इस्तेमाल बढ़ा है, कोयला, लकड़ी, उपले, केरोसिन आदि का इस्तेमाल घटा है। अगला प्रश्न है, अनुमान से बताओ अगले 10 सालों में किस चीज़ का इस्तेमाल और बढ़ेगा और घटेगा? तो आंसर में लिखेंगे, अगले 10 सालों में एलपीजी का इस्तेमाल बढ़ेगा तथा केरोसिन, उपले, लकड़ी आदि का इस्तेमाल घटेगा। हम क्या समझे? प्रश्न है, किसी कंपनी ने तुम लोगों के लिए एक नया वाहन जैसे बस, मिनी बस का डिज़ाइन बनाने का मौका दिया है, तुम किस तरह की बसें चलाना चाहोगे उसके बारे में लिखो और उसका चित्र बनाइए। तो आंसर लिखेंगे, मैं एक ऐसी बस बनाना चाहूँगा जो सौर ऊर्जा से चले, पर्यावरण के लिए उपयुक्त हो, अशक्त लोग तथा बच्चों के लिए भी उपयुक्त हो।
अगला प्रश्न है, बस का डिजाइन बनाते समय इन लोगों की सुविधा के लिए तुमने क्या-क्या सोचा, जैसे बुजुर्ग, छोटे बच्चे और जो लोग देख नहीं पाते। तो आंसर लिखेंगे, बुजुर्गों के लिए लो फ्लोर बसें, छोटे बच्चे खिड़की में ग्रिल तथा शीशे, सीट बेल्ट, जो लोग देख नहीं पाते उनके लिए दरवाजे तथा सीट के पास खुरदरी पट्टी, इस प्रकार की व्यवस्था करेंगे। अगला प्रश्न है, तेल के बारे में छवि खबरों को अखबार में काटो और एक चार्ट पर चिपकाकर कोलाज बनाओ, उसे कक्षा में लगाओ और अपने कुछ विचार लिखे। तो ये छात्र स्वयं करेंगे। तेल बचाने के लिए पोस्टर बनाकर उस पर नारा भी लिखो। पोस्टर कहाँ लगाना चाहेंगे? तो आंसर लिखेंगे, नारा लिखेंगे इस प्रकार, तेल बचाओ जीवन बचाओ, मैं इसे पेट्रोल पंप पर लगाना चाहूँगा। इस प्रकार साथियों आज का चैप्टर कंप्लीट होता है। और हाँ, यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उसको वेबसाइट पर जाकर के इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक अन्य चैप्टर के सॉल्यूशन के साथ। Thank you.